Hello, I am Pooja Bora from Global Teachers Academy. आज मैं आपके साथ library science, UGC NET library science के बारे में बात कर रही हूँ। किस तरह से आप इस यूनिट को, किस तरह से आप इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर सकते हैं ugc net के लिए, क्योंकि एक ऐसा सब्जेक्ट है जो वक्त के साथ बहुत चेंजेस आए हैं। library science के बच्चे इस चीज़ को अच्छे से समझेंगे कि उन्हें अपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ाया क्या गया था। उनको पढ़ाया ज़्यादातर कार्ड्स बनाना या फिर डी डी सी, सी सी, इन तरह की चीज़ों पर ही रखा गया। पर जब पेपर की बात करते हैं तो मिनिमम मैक्स से मैक्स इस पार्ट से सिर्फ चार या पांच क्वेश्चन बनते हैं, इसके अलावा वहाँ से कोई क्वेश्चन ही नहीं उठता है। तो कहने का मतलब ये है जो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा वो अब यहाँ आकर बहुत कम हो जाता है आपका जो पार्ट है, और इसको जो आपका सब्जेक्ट है उसे डिजिटाइज कर दिया गया है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा जो यूनिट है उसका सिलेबस बहुत चेंज हो जाता है। कहने को सिलेबस आज भी वही लगता है कि आपको वही चीज़ें पढ़नी है, पर अगर आप उन सब्जेक्ट्स के अंदर जाते हैं तो आपको पता चलेगा चेंजेस कैसे आए हैं और किस तरह से आपको इस यूनिट के लिए प्रिपेयर करना है। ये नहीं कहूँगी कि पुराना कुछ भी नहीं आएगा जो आपको पढ़ाया गया है, आएगा, पर अब वो पॉइंट्स में आ गए। First, second, third, fourth, fifth statement कौन सी इसमें से ट्रू है, सिलिप के बारे में बात हो रही है, फुल फॉर्म पूछ रहे हैं आपसे, ये नहीं कि सिर्फ फुल फॉर्म ही पूछ रहे हैं, उसी में पांच पॉइंट्स हैं। कब हुआ, स्टैब्लिश कब हुआ, चेंजेस हुए तो क्या क्या हुए, नाम बदला गया तो कब बदला गया। तो इस तरह से जो ऑर्गेनाइजेशनल्स हैं, जो पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, जितनी भी library science से रिलेटेड पुरानी नई, उनके क्वेश्चंस हमें कुछ इस तरह से मिलेंगे। लेकिन साथ ही बहुत सारी चीज़ों में बदलाव भी है। बच्चों को जब हम क्लासेस में लेते हैं तो बच्चों को इतने अच्छे से डीडीसी वगैरह की नॉलेज तो फिर भी होती है, बिल्कुल ये नहीं कहूँगी नहीं होती, पर MARC A C R two, MARC twenty one, इस मार्क ट्वेंटी वन का मतलब ही नहीं क्लियर होता है कि मार्क में ट्वेंटी वन का मतलब क्या है। तो ये सारी चीज़ों को क्लियर करना है हमें। इसके अलावा इसके पैटर्न्स में बहुत सारे चेंजेस है, क्योंकि जब आप लोगों ने इसको पढ़ा है तब आप लोगों ने पढ़ा है इसको पेन कॉपी के हिसाब से, लेकिन अभी हम जो कर रहे हैं वो सारा का सारा सिस्टम हम पढ़ रहे हैं कंप्यूटर के अकॉर्डिंग। तो जिस तरह से सब्जेक्ट में बदलाव आए, जिस तरह से एक्चुअल में आज लाइब्रेरीज में बदलाव है, यूनिवर्सिटीज़ में लाइब्रेरीज है, हर जगह लाइब्रेरीज है, सब में बदलाव है, तो पेपर के पैटर्न में भी उसी तरह से बदलाव देखने को मिलते हैं। कुछ चीज़ें IT किया जाती है, जैसे कि आपसे इनपुट आउटपुट डिवाइड पूछ लेता है, आपसे R F I D technology के बारे में अच्छे से पूछता है, आपसे स्कैन कोड क्यू आर के बारे में पूछ लेता है, फुल फॉर्म्स नहीं, इनके बारे में, यानी कि नंबर्स का मतलब क्या है, बार कोड में लाइंस का मतलब क्या है, कितनी लाइंस के लिए वो स्टैंड करता है। तो ये कुछ टेक्निक वाले क्वेश्चंस हैं जो हमें IT, एक यूनिट भी है हमारी इसमें library science के सिलेबस में, जहाँ हम लोग पहले इनपुट डिवाइस पढ़ते हैं, फिर आउटपुट डिवाइस पढ़ते हैं। रैम रोम के क्वेश्चंस कई बार बहुत ज़्यादा आ जाता है, रोम से क्वेश्चन कई बार हमसे पूछ लेता है। स्वोट क्या है, पोस्ट क्या है, काफ़ी सारे ऐसे टर्म्स हैं जो हमारे टेक्निकल टर्म्स हो जाते हैं और हम लोग कभी अपने सब्जेक्ट में नहीं पढ़ते हैं, जो हमें कहीं ना कहीं से समझने ही पड़ेंगे तभी आप उसको क्लियर कर पाओगे। आप लोगों ने काफ़ी सॉफ्टवेयर पे वर्क किया होता है। पेपर वन में भी इवन जब library science का पेपर आता है तो वो हमसे पूछ लेता है पेपर वन में सॉफ्टवेयर के नाम दे के पूछ रहा है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के नाम दे के पूछ रहा है, पर वो नाम वो देगा library science से रिलेटेड। तो यहाँ आपका काम बढ़ जाता है सॉफ्टवेयर की नॉलेज को रखना, खास करके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ना। लैंग्वेजेस हमसे पूछता है। जनरली हम पेपर वन वगैरह पढ़ते हैं तो बहुत थोड़ा सा लैंग्वेजेस पे बात करते हैं, कभी हम सी, सी प्लस प्लस पे बात करते हैं, लेकिन यहाँ वो आपसे ईयर भी पूछता है, कौन सी लैंग्वेज को किसने बनाया ये भी पूछ लेता है। पर्टिकुलरली कोहा है या कोई और आपका ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हम library science में यूज करते हैं, कौन सी लैंग्वेज में लिखा गया, तभी तो समझोगे जब आपको लैंग्वेजेस की थोड़ी बहुत नॉलेज होगी। फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज क्या है, ये पेपर वन में भी पढ़ाया जाता है पर इतना डिटेल नहीं पढ़ाया जाता जितना हमें library science की इस यूनिट में कवर करना पड़ता है। अच्छा, और एक प्लस पॉइंट इसका ये है कि आप पेपर वन में भी रेलिवेंट इसको पढ़ रहे हो। सेकंड, इसमें से पाँच छः सात क्वेश्चन मुझे मिल रहा है, पेपर वन में भी पाँच आ रहा है और सब्जेक्ट में भी मेरे को छः से सात मिल रहा है। और ऐसा नहीं है कि आप UGC NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो फिर आप कहीं और नहीं इसके लिए कर सकते, तो भी आपका वो काम आएगा, क्योंकि जो टेक्निक एक्चुअल में सब्जेक्ट में चेंजेस आए हैं जिसकी वजह से सिलेबस पर इसका इम्पैक्ट पड़ा है। तो हम जब उस यूनिट की बात करते हैं तो हमें ये वाला सारा हिस्सा पढ़ना पड़ता है, जैसे कि input device, output device, software बनाने के लिए क्या क्या है, ओपैक वगैरह के बारे में हम यहाँ बच्चों को इंफॉर्मेशन दे देते हैं, डिजिटल लाइब्रेरीज की इंफॉर्मेशन दी जाती है, जो जो टर्म डिजिटाइजेशन से रिलेटेड है वो हम यहाँ पूरा क्लियर करते हुए आगे बढ़ते हैं ताकि बच्चे को इन सारी चीज़ों की क्लैरिटी हो जाए। इसके अलावा, इस यूनिट के अलावा थोड़ा सा और टर्म्स आ जाते हैं, जैसे ओएसआई मॉडल पर एक दो क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चन हमारा पब्लिक स्विच नेटवर्क पर आ जाता है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क पर हमसे क्वेश्चन पूछ लेता है। ये टर्म्स आप लोगों ने पहले नहीं पढ़े होते हैं, इसीलिए library science के बच्चे को अपने सब्जेक्ट की अच्छी नॉलेज होने के बावजूद नेट क्लियर करने में प्रॉब्लम आती है। तो आप ये सारी चीज़ें यहाँ से क्लियर करेंगे। इसके अलावा इंडेक्सिंग वगैरह जब आपको पढ़ाई जाती है तो आप लोगों ने इंडेक्सिंग पढ़ी होती है, प्री कोऑर्डिनेट या पोस्ट, ये सब आपने अच्छे से पढ़ा होता है। आपको लॉज वगैरह थोड़े आपने नहीं पढ़े होते, जिप्स लॉ है, लॉट का है, काफ़ी सारे लॉज आ जाते हैं आप लोग जिनको नहीं पढ़े, तो लॉज के बारे में हम पढ़ते हैं। छोटा छोटा कई बार टेक्निकल न्यूमेरिक सा भी छोटा सा बहुत लो लेवल का न्यूमेरिक भी हमें मिल जाता है कई बार लॉज से रिलेटेड, तो वो हम सारा इंडेक्सिंग में पढ़ते हैं। यहाँ से हम सारा डिजिटाइजेशन वाला प्रोसेस पढ़ते हैं। इसके अलावा D D C, C C जो आपका बेसिक है, मार्क है, सी आर टू है, आपका सी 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 फॉर्मेट है, हम ये सारा फॉर्मेट डिटेल में कवर करेंगे क्योंकि बहुत नहीं तो पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन हमें यहाँ से मिल जाते हैं।
और इसके अलावा लाइब्रेरीज कितने टाइप की होती हैं, काफ़ी सारे चेंजेस हुए, जैसे इन्फ्लिबनेट है, सोल है। इन्फ्लिबनेट के कौन कौन से सॉफ्टवेयर है, पहले इन्फ्लिबनेट का सेंटर कहाँ था, अभी कहाँ शिफ्ट हुआ है, या फिर जो और सॉफ्टवेयर हैं, सोल है, या फिर काफ़ी सारे ऐप्स वगैरह बनवाए गए हैं, बनाए गए हैं, कोई इन्फ्लिबनेट रन कर रहा है, कोई कहीं रन कर रहा है। जैसे कि विद्वान है जिसमें आपको टीचर्स या उनके नंबर्स या उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप कंटेंट चाहते हो, कहाँ जाओगे? स्कॉपस है, वो क्या है, या फिर गूगल स्कॉलर है, इसका काम क्या है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमने अपने पुरानी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए साथ में अपडेट करना है library science के साथ, ताकि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इतनी नॉलेज गेन कर लें कि आप उस पेपर को क्लियर कर सकें। तो library science की कुल मिला के 10 यूनिट में 2 या 3 यूनिट्स में तो हम इन्हीं चीज़ों को कवर करते हैं, जैसे इंडेक्सिंग कवर करते हैं, आईटी वाली यूनिट कवर करते हैं, टाइप्स ऑफ लाइब्रेरी को कवर करते हैं, लाइब्रेरी के डिफरेंट डिफरेंट जो आपके टाइप्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होगा, ये सारा का सारा पढ़ेंगे। फादर्स ऑफ लाइब्रेरी किसको कहा जाता है, पहली लाइब्रेरी क्या, कुछ फैक्चुअल क्वेश्चंस भी हम लोगों को पढ़ने पड़ते हैं। पहले ये डिटेल लेवल पर आते थे, अभी इनका लेवल बहुत ज़्यादा घट गया है। पहले मैच द फॉलोइंग पेपर्स में नहीं होते थे, अगर अभी मैच द फॉलोइंग पेपर में है तो ये आप लोगों के लिए एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि मैच में अगर आप 2 या 3 भी अच्छे से कवर कर पा रहे हो तो आप इसको बहुत आराम से कवर कर लोगे। तो कहने का मतलब है कुछ यूनिट्स पर अच्छे से कमांड करके आप अपने पेपर को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो और इस जो library science का सिलेबस है उसको एक नए तरीके से पढ़ सकते हो। काफ़ी सारी एसोसिएशंस आपके पास आती है जो आप बहुत टाइम से पढ़ रहे हो, तो उन सारी चीज़ों को लेते हैं। फर्स्ट ग्रामेरियन किसको कहा जाता है, ग्रामेरियन ऑफ library science किसको कहा जाता है, ये छोटे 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 बड़े सारे पॉइंट्स हैं जिनकी नॉलेज आप लोगों को है, बस आप लोगों को उसको देखना है। आपने डीडीसी पढ़ा है, सीसी पढ़ा है, इन सबके बीच में डिफरेंसेस क्या है, थोड़ा सा हम, क्योंकि अब यहाँ मुझे क्लासेस नहीं निकालनी, या मुझे क्लास नंबर नहीं निकाल के देना है, या मुझे बुक्स को अरेंज नहीं करना है, मुझे सिर्फ पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। जब आप मिस्टर रंगनाथन के बारे में बात करते हो तो अपूपा पैटर्न के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। अब उस फॉर्मेट क्लासेस क्योंकि मुझे नहीं बतानी है, पर मुझे अपूपा पैटर्न में किसको कितनी प्रायोरिटी देना है ये मेरे से वो पेपर में पूछ लेगा, ठीक है। रेफरेंस सर्विस किसे कहते हैं, रेफरेंस सर्विस किसने दी थी, लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म है, किसके द्वारा दी गई थी, कितना टाइम लगता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि बहुत सब कुछ है हमारे सिलेबस में। या फिर जो पहली यूनिट्स हैं लाइब्रेरी के लेजिस्लेशन एक्ट पर, जैसे देखो हमेशा क्वेश्चन होते हैं, पहले कौन सी ऐसी स्टेट है जहाँ किस टाइम पर आया, बात तो सब में ऑलमोस्ट एक ही थी, पर बड़े सारे रूल्स हैं लाइब्रेरीज के, लाइब्रेरीज बनाते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है, तो सारे लेजिस्लेशन पर देखो आपका क्वेश्चन हमेशा रहता है लाइब्रेरी लेजिस्लेशन पर। तो आपको क्या करना पड़ेगा, हमें वो पुरानी और नई दोनों को मिक्स करके चलना है। सारी यूनिट्स पर नहीं भी बहुत अच्छे से पकड़ते हो, देखो एक रिसर्च की भी यूनिट आ जाती है बीच में, पेपर 1 में भी है यहाँ भी है, तो दोनों में आप लोगों को हेल्प करेगी। तो अगर इन सब चीज़ों को मैं इकट्ठा पकड़ लेती हूँ और मैं काम करने की कोशिश करती हूँ तो नेचुरली मेरे जो नेट है वो क्लियर हो जाता है। ऐसा नहीं है कि नेट क्लियर नहीं होता है, सिर्फ आपको अपने पुराने टर्म्स को लर्न रखना है पर नए टर्म्स को उसमें ऐड ऑन करना है, यानी टेक्निक को आपको ऐड ऑन करना है नई चीज़ों के साथ। अगर आप टेक्निक नहीं लेकर चलोगे library science में, तब library science का पेपर आपको UGC NET का क्लियर करने में बहुत मुश्किल आएंगी, क्योंकि जो आपने पढ़ा है वो आपको पेपर में बहुत कम उसमें मिलेगा रेशो में। तो उस रेशो को इम्प्रूव करना है आप लोगों को। उस इम्प्रूव करने के लिए पुरानी चीज़ें रखिए, पर साथ में डिजिटाइजेशन, टेक्नोलॉजी, मॉडल्स, डिवाइसेस, सारे सॉफ्टवेयर्स, नए नए जितने ऐप्स लॉन्च होते हैं, क्योंकि जब library science की बात होती है तो शेयरिंग की बात होती है, तो जिसके लिए हमारे पास हमें वर्ल्ड कैट पढ़ना पड़ता है, हमें इंटरनेट इंटरनेट आर्काइव के बारे में पढ़ना पड़ता है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे साथ साथ पढ़ना पड़ता है, क्योंकि जब बहुत डिजिटल जहाँ एड ऑन हो जाता है तो वहाँ लिमिट नहीं रह जाती कि आप सिर्फ इंडिया के रिगार्ड में इस कॉन्टेक्स्ट को पढ़ोगे, आपको वर्ल्ड वाइड इसमें पढ़ना है। हमारे देश में तो मिस्टर रंगनाथन के साथ ये प्रोसेस शुरू हुआ, पर बाहर देश में तो ये कब से चल रहा है, बहुत टाइम से। यूके वगैरह काफ़ी एडवांस कंट्रीज रही हैं, अमेरिका, जिन्होंने इन सब चीज़ों पर काम किया है। तो हम लोगों को भी उसी तरीके से library science की यूनिट को क्लियर करना है अपनी पुराने टर्म्स के साथ। Thank you.